हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? Hope you all are doing very good and fine. So welcome back to our channel. This side Priyanka Khanna, your educator. So बच्चों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं SOF IMO के बारे में कि what is SOF IMO। SOF होता है साइंस ओलंपियाड फाउंडेशन, जो कि आपके कई एग्जाम्स को कंडक्ट कराता है, जिसमें से एक एग्जाम है IMO, which is a international mathematics olympiad. Clear? तो बच्चों, आज के सेशन में हम पढ़ेंगे कि ये क्या होता है, इसके एग्जाम की डेट्स कब होती हैं, exam pattern, question paper pattern, marking scheme, syllabus, books, award, scholarship and some queries. Clear? तो बच्चों, सेशन को स्टार्ट करने के पहले फिर से आप कॉपी पेन लेके बैठ जाइए, आपको कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लगे तो उसको नोट करते चलिए। साथ ही साथ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसके सारे के सारे लिंक भी दिए जाएंगे जहां पे आप अपने syllabus को देख सकते हैं। क्लियर? सो अगेन, ये वीडियो जितना हमारे स्टूडेंट के लिए इंपॉर्टेंट है उतने ही उनके पेरेंट्स, उनके रिलेटिव्स, उनके फ्रेंड्स सबके लिए इंपॉर्टेंट है। सो, इसको लास्ट तक जरूर देखें और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट करना ना भूलें। So let's start the session. What is SOF IMO? बच्चों, IMO एक इंटरनेशनल मैथमेटिक्स ओलंपियाड होता है। जैसा कि नाम है मैथमेटिक्स, तो ऑब्वियसली ये बच्चों को जज करता है उनके मैथमेटिकल स्किल को, ठीक है, ये उसको जज करता है। साथ ही साथ आपको एक नेशनल, इंटरनेशनल लेवल पे आपकी आइडेंटिटी भी बना रहा है और ये कॉम्पिटिट कराता है हमारे अदर स्टूडेंट के साथ अक्रॉस द कंट्री और द वर्ल्ड। Clear student? तो आप ये देख सकते हो कि आप स्कूल में जो भी मैथ्स पढ़ रहे हो, जिस भी क्लास में आप हैं, उस क्लास के अलावा आप इस पेपर को भी दे सकते हो, बिकॉज syllabus तो वही कुछ है, books भी आपको वही पढ़ना है, उसके साथ साथ थोड़ा सा एडवांस भी पढ़ना है। यस, ये भी आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। सिर्फ स्कूल का जो चैप्टर्स हैं उनको पढ़ के, क्लास के चैप्टर्स को पढ़ के उतना ज़्यादा ये एग्जाम आप नहीं क्रैक कर पाएंगे ऑब्वियसली, ठीक है। सो, अगर कोई चीज़ इंटरनेशनल ओलंपियाड में आप पार्ट लेना चाहते हो तो आपको पढ़ाई, आपको मेहनत भी अच्छी करनी होगी। क्लियर स्टूडेंट? नाउ कुछ क्वेश्चन के कौन से क्लास के बच्चे इसे दे सकते हैं? बच्चों, ये एक एग्जाम है जो हमारे फर्स्ट क्लास से लेके ट्वेल्थ तक के जो स्टूडेंट है वो दे सकते हैं। सो, यहाँ पे कौन स्टूडेंट पार्ट ले सकते हैं? क्लास वन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट इसमें पार्ट ले सकते हैं, ठीक है। टाइमिंग क्या है इस एग्जाम की? सबके लिए टाइमिंग इज ऑफ वन आवर। कितने मिनट की है? Sixty minute, that is one hour की क्लास होते हैं इनके एग्जाम, ठीक है।
रही बात लेवल्स की, कितने लेवल के पेपर होते हैं? It is of two level paper, ठीक है। लेकिन हमारे जो फर्स्ट और सेकंड क्लास के स्टूडेंट हैं उनके लिए एक सिंगल लेवल एग्जाम होता है, लेकिन थर्ड से ट्वेल्थ क्लास के बच्चों के लिए ये एक टू लेवल पेपर्स होते हैं। मीन्स फर्स्ट आपको फर्स्ट लेवल एग्जाम को क्लियर करना पड़ेगा, आफ्टर दैट आप सेकेंड लेवल के लिए एलिजिबल होते हो। क्लियर बच्चों? सो ये कितने लेवल हैं? That is a two level paper होता है, जिसमें भी आपके साथ एक्सेप्शनल क्या है कि फर्स्ट और सेकेंड क्लास के बच्चे केवल फर्स्ट लेवल का पेपर ही देते हैं, ठीक है। प्राइजेस की बात आती है तो बच्चों प्राइजेस क्या है? आपने भी पहले भी वीडियोस में देखा, प्राइजेस बहुत कुछ मिलता है, scholarships मिलती हैं आपको, ठीक है, आपको awards मिलते हैं, सर्टिफिकेट्स मिलता है, मेडल्स मिलता है। तो एक ऐसा एग्जाम जहाँ पे आपकी पहचान भी हो रही है एक इंटरनेशनल लेवल पे, और साथ ही साथ आपको प्राइजेस भी मिलते हैं। इतना ही नहीं बल्कि जब आप इस एग्जाम को क्रैक करके क्रैक कर लेते हैं तो आपके अपने आगे आने वाले सीवी में इतना अपडेशन होता है कि आप किसी भी जगह पे जब नौकरी करने जाओगे तो उसके भी प्रेफरेंसेस आपको हंड्रेड परसेंट मिलेंगे। क्लियर? एंड तो प्राइजेस क्या है बच्चों, यहाँ पे प्राइजेस आपको awards मिलते हैं, scholarships मिलती हैं, कितनी मिलती है, क्या मिलती है, सब आगे डिटेल आपको पता चलता रहेगा। क्लियर? अपीयर साल में एक बार ये एग्जाम होता है, आप अपीयर हो सकते हो इसमें। दूसरी बात है कि देखिए SOF हमारे कई एग्जाम्स को कंडक्ट कराता है। अगर आप किसी और एग्जाम की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आ रहे हैं तो डेफिनेटली आप एक के साथ दूसरा भी पेपर दे सकते हैं, ठीक है। सो अपीयर एनुअली ये एग्जाम होता है जिसमें आप क्या कर सकते हो, अपीयर हो सकते हो, एक पेपर भी दे सकते हो और जो एग्जाम है वो भी आप दे सकते हैं, ठीक है। अब आता है रिजल्ट। बच्चों एग्जाम के एट वीक बाद, आठ हफ्तों बाद इसका रिजल्ट अपडेट होता है, ठीक है। मीडियम की बात करें तो ये होता है आपके इंग्लिश मीडियम में, यस ये इंग्लिश में होते हैं पेपर। और रही बात syllabus की, तो syllabus क्या है, क्योंकि ये पेपर ऐसा है कि हर कोई दे सकता है, किसी भी स्टेट का बच्चा दे सकता है, किसी भी बोर्ड का स्टूडेंट है वो दे सकता है। तो syllabus जो उसका होता है वो सबको ध्यान में रख के, ठीक है, उस तरीके का इनका पेपर बनाया जाता है, ठीक है। सो यहाँ पे इसका भी आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। Eligibility, no minimum qualifying marks, like no minimum criteria, ऐसा कुछ भी नहीं है। लेवल वन के लिए हर कोई क्या है, एलिजिबल है, ठीक है। फीस की अगर करते हैं बात तो फीस होती है बच्चों वन ट्वेंटी फाइव, जिसमें ट्वेंटी फाइव कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस होते हैं स्कूल के। सो टोटल आप लिख लीजिए कि वन फिफ्टी इसके क्या होते हैं, फीस होती है।
Now the next is registration. Registration बच्चों आपके स्कूल के जरिए होते हैं। हाँ, आप इंडिविजुअली रजिस्ट्रेशन नहीं करा सकते, स्कूल के जरिए ये एग्जाम के लिए आपको बैठना पड़ेगा। सो रजिस्ट्रेशन किसके जरिए होता है? स्कूल्स के जरिए। Clear student? Now the next is exam की date कब होती है, एग्जाम्स कब हैं, लाइक 2022 में देखिए इसकी 3 डेट्स कंडक्ट की गई हैं। जिस 3 date के ऑब्वियसली पेपर अलग-अलग होंगे, किसी में A set, B set, C set अलग-अलग पेपर होंगे। Date 1 जो निकाली है that is a 10 November 2022, date 2 is a 22 November and date 3 is a 13 December. ठीक है, आपके स्कूल किसी एक date को ऑप्ट करता है, उसी में आप एग्जाम दे सकते हैं। ठीक, लेवल 2 की बात करें सो लेवल 2 का जो पेपर है, फर्स्ट पेपर का रिजल्ट आता है, फिर आप लेवल 2 का पेपर देते हो जो कि टेंटेटिवली फेब और मार्च में होते हैं पेपर्स। ठीक है बच्चों, अब आता है कुछ बातें जैसा कि हमने पीछे भी आपको बताया, सेकेंड लेवल के एग्जाम्स जो होते हैं, मतलब लेवल 2 के जो एग्जाम्स होते हैं वो हमारे क्लास थर्ड से लेके क्लास 12 तक के बच्चों के लिए होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट is कि जैसे हमने यहाँ पे लिखा है SOF, IEO, NSO और IMO, ये होते हैं 2 लेवल के paper. And ISSO, IGKO, ICO, NCO ये होते हैं आपके सिंगल लेवल, एक सिंगल लेवल के एग्जाम्स होते हैं। ठीक है, एक एक SOF के लेवल्स के बारे में, एक एक पेपर के बारे में आपको सारी डिटेल इंफॉर्मेशन मिलती चलेगी। क्लियर बच्चों? ना coming to exam pattern. Exam pattern कैसा होता है बच्चों? IMO का जो पेपर है वो उनका 2 लेवल होता है, अभी आपने सुन लिया। लेवल 1 का जो कंपटीशन पेपर होता है it is of 60 minute. ठीक है, अभी ये पीछे बता भी दिया हमने, जिसमें 35 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं क्लास 1 से लेके क्लास 4 तक के स्टूडेंट के कितने क्वेश्चंस आते हैं, 35 क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, जबकि हमारे क्लास 5th से लेके क्लास 12 तक के जो बच्चे हैं उनमें आते हैं 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो पेपर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आते हैं जिसमें 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं 5th से लेके 12th तक के बच्चों के लिए, because आप बड़ी क्लास में आ गए तो ज्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चन सॉल्व करने हैं आपको एक ही घंटे के अंदर। और क्योंकि हमारे 1 से लेके 4 तक के बच्चे छोटे स्टूडेंट्स हैं तो इसलिए वो क्या है 35 क्वेश्चन सॉल्व करते हैं विद इन 1 आवर। ठीक है ना, जब लेवल 2 पे आप आते हैं, जब आप फर्स्ट को क्रॉस करके लेवल 2 पे आते हैं बच्चों, तो उसमें आपका टाइमिंग अगेन 60 मिनट ही है, दैट इज 1 आवर ही है। लेकिन यहाँ पे आपका थर्ड और फोर्थ क्लास के जो बच्चे हैं अगेन 35 क्वेश्चन ही उनको सॉल्व करना होता है एंड फिफ्थ से लेके ट्वेल्थ तक के बच्चों को अगेन 50 क्वेश्चन ही सॉल्व करना होता है। ठीक है ना, अब आते हैं एग्जाम पैटर्न। एग्जाम पैटर्न पे अगर हम चलें बच्चों तो ये चीज ध्यान दीजिए कि एग्जाम पैटर्न क्या है। लेवल 2 बार बार रिपीट कर रहे हैं ये किसके लिए होता है, क्लास थ्री से क्लास ट्वेल्थ के लिए। वन लेवल हमारे one and two student class के लिए होता है, ठीक है। तो अगर आप qualifiers, the qualifiers to the second round, second round के जो क्वालिफायर्स हैं उनके लिए क्या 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 फीचर्स हैं, that is they should be top five percent of candidate, ठीक है, जो फर्स्ट लेवल एग्जाम में क्वालिफाई हुए हैं class wise, top twenty five rank holder class wise as well as zonal wise, class topper जहां पे उन्होंने फिफ्टी परसेंट क्वालिफाई किया हो मार्क्स। जी हाँ, क्लियर। सो बच्चों अब आते हैं क्वेश्चन पेपर पैटर्न पे आते हैं कि क्वेश्चन पेपर का पैटर्न क्या होता है। लेवल वन के चार सेक्शंस होते हैं। क्लास वन से लेके क्लास टेन तक के जो स्टूडेंट हैं उनके चार सेक्शंस यहाँ पे आप देख रहे हैं। हाउ एवर क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ के भी कितने सेक्शंस हैं, चार ही हैं, ठीक है। डिफरेंस क्या है, यहाँ पे सेक्शन वन लॉजिकल रीजनिंग, आपके इलेवेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों में भी क्या है, लॉजिकल रीजनिंग। यहाँ पे मैथमेटिकल रीजनिंग, यहाँ पे मैथमेटिकल रीजनिंग और अप्लाइड साइंस, एवरीडे मैथमेटिक और अचीवर सेक्शन और एवरीडे मैथमेटिक और अचीवर सेक्शन। तो डिफरेंसेस क्या होंगे, मानिए सी बात है कि अचीवर सेक्शन क्या होता है पहले तो ये बता दें। अचीवर सेक्शन होता है हाई थिंकिंग वाले जो क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, हाई थिंकिंग क्वेश्चंस होते हैं आपके, चाहे वो आपका वन से टेन हो या इलेवेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों के लिए हाई थिंकिंग ऑर्डर के क्वेश्चंस होते हैं, ठीक। अब आप यहाँ पे देखिए क्वेश्चन पेपर का pattern, class for the level two के लिए, क्लास थ्री से क्लास ट्वेल्व के बच्चों के लिए, ठीक है। सो सेक्शन वन आता है मैथमेटिक्स और सेक्शन टू आता है बच्चों अचीवर सेक्शन। जबकि लास्ट में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या था, logical reasoning, mathematical reasoning, everyday mathematic, achiever section. जबकि आपके लेवल टू में जो थ्री से लेके ट्वेल्व तक के बच्चे हैं उनमें मैथमेटिक्स आता है और अचीवर सेक्शन आता है, ठीक है। अब आते हैं हम लोग pattern of questions and marking scheme में आते हैं। तो pattern of question and marking scheme की बात करें तो लेवल वन में ध्यान से देखिएगा, क्लास वन से लेके क्लास फोर तक के जो स्टूडेंट हैं, जिनके हमने ये पीछे चार सेक्शंस जो आपको अभी कवर किए, उसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने होते हैं। तो लॉजिकल रीजनिंग में बच्चों यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस होते हैं आपके टेन, ठीक है। हर एक क्वेश्चन का मार्क्स होता है एक, दैट इज वन। तो टोटल मार्क्स कितने हो गए बच्चों, टेन, क्लियर। तो लॉजिकल रीजनिंग के टोटल कितने क्वेश्चंस होते हैं, दस, और हर क्वेश्चन एक मार्क्स का, टोटल मार्क्स कितने हो गए, टेन, ठीक है। मैथमेटिकल रीजनिंग की बात करें तो यहाँ पे भी आपके टेन क्वेश्चन, हर क्वेश्चन एक मार्क्स का, टोटल मार्क्स हो गए बच्चों अगेन टेन, ठीक है। एवरीडे मैथमेटिक्स के भी आपके दस क्वेश्चन, एक क्वेश्चन एक मार्क्स का, हर एक क्वेश्चन मीन्स एक मार्क्स का, और टोटल मार्क्स हो गए बच्चों कितने, टेन।
अचीवर सेक्शन जो आपके हाई ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चंस होते हैं तो ये केवल फाइव ही होते हैं और हर एक क्वेश्चन यहाँ पे टू मार्क्स का होता है और ये हो गए बच्चों आपके दस मार्क्स के। क्लियर? तो अचीवर सेक्शन में मार्क्स बढ़ गए, that is her question दो मार्क्स का हो गया, नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी कम हो गए और टोटल मार्क्स कितने हो गए? टेन। क्लियर? तो आप ये चीज देखोगे कि क्लास वन से लेके क्लास फोर तक के बच्चों का जो टोटल मार्क्स का पेपर होता है वो कितना होता है? फोर्टी। ठीक है, सो टोटल मार्क्स कितने हो गए यहाँ पे? फोर्टी हो गए और नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हो गए? थर्टी फाइव। तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पे हैं आपके थर्टी फाइव और टोटल मार्क्स उसके कितने हैं? फोर्टी। ये चीज आप अच्छे से ध्यान रख लीजिए कि जो भी स्टूडेंट इसको देख रहे हैं वो क्लास वन से और फोर तक के बीच में हैं, उनके नंबर ऑफ क्वेश्चन थर्टी फाइव होंगे और टोटल मार्क्स कितने होंगे? फोर्टी। ठीक है ना, फाइव से लेके टेन तक के बच्चों के लिए, फाइव से लेके टेन तक के बच्चों के लिए यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस है फिफ्टी और टोटल मार्क्स कितने हैं? सिक्सटी। कैसे कैसे डिवाइड किया गया है? यहाँ पे लॉजिकल रीजनिंग के बच्चों बढ़ गए क्वेश्चन आपके पांच, पहले से कंपेयर करेंगे तो फाइव बढ़ गए, ये हो गए आपके फिफ्टीन क्वेश्चन। ठीक है, हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का, टोटल मार्क्स हो गया फिफ्टीन। मैथमेटिकल रीजनिंग के क्वेश्चन हो गए बच्चों ट्वेंटी। ठीक है, हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का और टोटल मार्क्स हो गए ट्वेंटी। एवरीडे मैथमेटिक्स के आपके दस ही हैं और ये एक एक मार्क्स के और हो गया टेन। तो आप अचीवर सेक्शन में देखोगे तो पांच क्वेश्चन ही रहेंगे, हर एक क्वेश्चन थ्री मार्क्स का, वहां पे कितने था ऊपर? टू मार्क्स का, यहाँ पे कितना है? थ्री मार्क्स का, और टोटल कितने हो गए बच्चों मार्क्स कितने हो गए अचीवर सेक्शन के? फिफ्टीन मार्क्स का अचीवर सेक्शन हो गया। तो आप देख रहे हो लॉजिकल रीजनिंग के क्वेश्चंस यहाँ पे बढ़ गए, मैथमेटिकल रीजनिंग के क्वेश्चन यहाँ पे बढ़ गए compare to class one and to four. ठीक है, तो यहाँ क्वेश्चंस बढ़ गए, मार्क्स भी बट ऑब्वियस है वो बढ़ जाएंगे। तो ये चीज याद रखिए, फिफ्थ से लेके टेंथ तक के बच्चों के लिए जो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं? दैट इज फिफ्टी, और उनके जो मार्क्स हैं वो कितने हो गए टोटल? दैट इज सिक्सटी। ठीक है, तो अगर आप इस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आ रहे हैं तो आप ये चीज ध्यान रख लीजिए कि आपके लेवल वन में नंबर ऑफ क्वेश्चंस फिफ्टी होंगे, जो कि आपके सिक्सटी मार्क्स का पेपर होगा। ठीक है, अब आते हैं हमारे इलेवेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों के लिए। लॉजिकल रीजनिंग यहाँ पे आ गया आपका फिफ्टीन, अगेन मैथमेटिकल रीजनिंग और अप्लाइड साइंस ये हो गए आपके ट्वेंटी क्वेश्चन, एवरीडे मैथमेटिक के दस क्वेश्चन और अचीवर सेक्शन के आपके फाइव क्वेश्चन। ठीक है, ये again one marks, one marks, one marks और five into three that is fifteen, तो कितना हो गया ये आपका सिक्सटी एंड अगेन फिफ्टी। तो कह सकते हो कि फाइव से लेके ट्वेल्व तक के बच्चे, इनके जो टोटल मार्क्स होते हैं वो सिक्सटी और नंबर ऑफ क्वेश्चंस होते हैं फिफ्टी। क्लियर?
तो यहाँ पे हमने तीन सेक्शंस में डिवाइड करके दिखाया, 1 to 4, 5 to 10 and 11 and 12। Clear student? ना अब आता है हमारे लेवल 2 का। लेवल 2 में कैसे क्वेश्चंस, नंबर ऑफ क्वेश्चंस क्या है तो बच और कितने सेक्शंस हैं। तो अगर आप बात करोगे थर्ड एंड फोर्थ क्लास के स्टूडेंट, अभी भी वो बच्चे छोटे हैं, अगर 5 से 12 तक की बात करें तो येस थर्ड एंड फोर्थ के बच्चों में दो सेक्शंस हैं, that is a mathematic and achiever section, ठीक है। नंबर ऑफ क्वेश्चन मैथ्स में होते हैं बच्चों 30, ठीक है, एंड अचीवर सेक्शन के क्वेश्चंस होते हैं कितने, 5, ठीक। मार्क्स पर क्वेश्चन होते हैं 1 और इसमें होता है मार्क्स पर क्वेश्चन आपके कितने, 2। तो टोटल कितना हो गया इसका 30, ये हो गया 10 और टोटल मार्क्स हो गए 40, ठीक है। ग्रैंड टोटल क्वेश्चन के कितने हो गए 35। तो नंबर ऑफ क्वेश्चन 35, टोटल मार्क्स कितना हो गया 40। क्लियर। 5 से 12 तक के बच्चों को देखें, अगेन दो इनके सेक्शंस हैं जहां पे क्वेश्चन नंबर बढ़ गया, 30 से हो गया 45, ये 5 ही रहेगा। यहाँ पे इसके नंबर तो वही है लेकिन इसका मार्क्स बढ़ गया, हर एक क्वेश्चन 3 मार्क्स का, ये अगेन 1 मार्क्स का, तो ये 15 हो गया और ये 45 हो गया। तो टोटल मार्क्स अगर इनकी बात करें तो इनका टोटल मार्क्स कितने का होता है, 60 मार्क्स का होता है, ठीक है। और नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने होते हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस बच्चों होते हैं आपके 50, ये याद रखिएगा। तो 5 से 10 तक के बच्चों के 50 क्वेश्चन और टोटल मार्क्स कितने होंगे, 60 मार्क्स का पेपर होता है, ठीक। अब आते हैं syllabus के बारे में। बच्चों यहाँ पे हमने सारा आपका syllabus लिखा है, जहाँ पे आप जिस भी क्लास से बिलोंग करते हैं आप उसे प्लीज अच्छे से देख लें, ठीक है। और अगर आपको लगे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, अदरवाइज डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सारी डिटेल मिल जाएगी, ठीक है। तो सेक्शन 1, जैसा कि सेक्शन 1, सेक्शन 2, सेक्शन 3, सेक्शन 4 होता है, तो यहाँ पे सेक्शन 1 में कैसा, क्या-क्या इनके टॉपिक्स हैं, क्या-क्या पूछा जाता है, patterns, odd one out, measuring unit, geometrical shape, ठीक है, एंड सो ऑन। सेक्शन 2 में आपका weight and comparison, money, geometrical shape, solid, pattern, ये सब चीजें। सेक्शन 3 जो होता है वो syllabus एज पर सेक्शन 2 के हिसाब से होता है, ठीक है। सेक्शन 4 में क्या होता है, हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चंस होते हैं, जिनका जो syllabus होता है वो एज पर सेक्शन 2 के हिसाब से होता है, लेकिन उसी को थोड़ा और मॉडिफाई कर दिया जाता है, ठीक है। सो क्लास 1 के बच्चे अच्छे से इसे देख लें क्या क्या आपके एग्जाम में आ सकता है। क्लास 2 के स्टूडेंट, क्लास 2 के स्टूडेंट्स के लिए देख लीजिए सेक्शन 1 आपका pattern, odd one out, embedded figure, coding decoding and so on. Section 2 में आपका numeral, number, number name, number, number sense हो गया, कंप्यूटेशन हो गया, कैपेसिटी, टाइम, टेम्परेचर, आपके सब कोर्स में है ये सब, ठीक है। सेक्शन 3 अगेन क्या होगा, syllabus एज पर सेक्शन 2 के हिसाब से होगा, एंड सेक्शन 4 आपका हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है।
अब नोट में एक बात ध्यान रखिएगा बच्चों, अगर आप लेवल वन के कंपटीशन एग्जाम को दे रहे हैं, olympiad एग्जाम को, तो उसमें सिक्सटी परसेंट आता है आपके करंट syllabus से और फोर्टी परसेंट आते हैं आपके प्रीवियस क्लास syllabus से। जैसे कि अगर मान लीजिए आप सेकंड क्लास का बच्चा ये पेपर दे रहा है तो सिक्सटी जो उसका आज का इस क्लास का syllabus है उससे पूछा जाएगा और फोर्टी परसेंट उसके क्लास वन से पूछा जाएगा, ठीक है। एंड इसी तरीके से क्वेश्चंस एंड अचीवर सेक्शन की हम बात करें तो वो बच्चों होता है आपके केवल और केवल करंट क्लास के syllabus से बिलोंग करता है। Clear? Syllabus for class three, section one देख लीजिए आपका जो भी है आपके कोर्स में होते हैं mirror images, geometrical shape, possible combination, ठीक है, अल्फाबेट टेस्ट, ये सब आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी ऑब्वियसली, ठीक है। सेक्शन टू में देखें तो number name, number sense system, length, weight, ये सारी चीजें। Section three syllabus as per section two, section four is a higher order thinking question, ठीक है। सो आपको तैयारी किसकी करनी है, रीजनिंग की आपको तैयारी करनी है, ठीक है। लाइक like, आपको अच्छे से उस पर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और बाकी नोट की बातें सारी आपकी सेम है। क्या सिक्सटी परसेंट आपका करंट syllabus एंड फोर्टी परसेंट आपका प्रीवियस क्लास का syllabus होता है। And question for level two olympiad exam किसके होते हैं, फ्रॉम द करंट syllabus. तो लेवल टू olympiad एग्जाम जब आप निकालते हो तो उसमें आपका करंट syllabus से ही आता है, लेकिन हाँ उसमें थोड़ा एडवांस लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। अचीवर सेक्शंस क्या होते हैं, will be from the current syllabus only. Clear? तो आपके क्लास थर्ड से आप लेवल टू देना स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। Syllabus for class four, section one again pattern, alphabet test, coding decoding, ठीक है। Section two numerals, number name, number sense, ठीक है, फ्रैक्शन, लेंथ, वेट, कैपेसिटी, ये सारे। Section three syllabus as per section two, section four is a higher order thinking question. Clear बच्चों? बाकी नोट की बातें आपके लिए क्या है, बिल्कुल और बिल्कुल सेम है, ठीक है। Syllabus for class fifth, pattern, analogy, section one, coding decoding, ठीक है। सेक्शन टू आपका geometrical shape, solid, length, measurement of length, number name, ठीक है, आपका syllabus का। Section three syllabus of the section will be based on the syllabus of the mathematical reasoning से बिलोंग करता है, ठीक है। And section four is of higher order thinking question. So I repeat it again कि जो भी बच्चे जिस क्लास से बिलोंग कर रहे हैं उसको प्लीज उसको देखते चलिए, अपने syllabus को नोट करते चलिए या फिर उसका स्क्रीनशॉट लेते चलिए। हाउएवर आपको सारा कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलता जाएगा, ठीक है। Syllabus for class six, verbal and non verbal reasoning again section two आप देख लीजिए, algebra, ratio, proportion, symmetry, practical geometry, ठीक है। Syllabus as per section two and higher order thinking question. Class seven again verbal non verbal reasoning, section two, practical geometry, rational number, triangle, ये सब आप पढ़ते हो। Section three and section four, that is a higher order thinking question.
आपका आया syllabus 8 बच्चों के लिए section 1 again verbal non verbal reasoning, section 2 में construction, visualising solid shape, direct inverse variation, factorisation जो आपके syllabus में है। Section 3 syllabus as per section 2, section 4 is a higher order thinking question again, ठीक है। Syllabus for class 9 verbal and non verbal reasoning, section 2 में number system, polynomial, coordinate geometry, quadrilateral, ठीक है, कंस्ट्रक्शन, सरफेस एरिया, ये सारे आपके syllabus में हैं। Section 3 and section 4 is on again higher order thinking question. Now class 10 के लिए verbal non verbal reasoning section 1, section 2 real number, polynomial, probability, construction, section 3 आप देख लीजिए अगेन syllabus किससे बिलोंग करेगा, on the syllabus of the mathematical reasoning and the quantitative aptitude, and section 4 आपका हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चन, ठीक है। Syllabus for class 11, section 1 verbal non verbal reasoning, set 2 में, सेक्शन 2 में set relation function, permutation combination, ठीक है, number quantification, numerical application, section 3 में again based on the syllabus of the quantitative aptitude and section 4 में straight line, circle and probability and all, ठीक है, आप अच्छे से सब चीजें देख लीजिए। Syllabus for class 12 again section 1 verbal non verbal reasoning, section 2 में आपके खुद के syllabus का that is integral applications, relation function and so on, ठीक है, क्वांटिफिकेशन, एप्लीकेशन, डेरिवेटिव देख लीजिए आप अपने syllabus के according. Section 3 syllabus will be based on the syllabus of quantitative aptitude and section 4 बच्चों क्या है आपके application, integration, differential equation, linear programming, probability and so on, ठीक है बच्चों। सो आप अगेन जिस भी क्लास से बिलोंग करते हो आप उसे देख रहे हो, अच्छे से आप अपने syllabus को देख लीजिए जिससे आपको पता चल जाए कि इस पर्टिकुलर olympiad के एग्जाम्स में क्या-क्या पूछा जाता है, ठीक है student. So now books and the tips for the olympiad. बच्चों एनसीईआरटी तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है और जो आपकी रेफरेंसेस जो बुक है वो भी आपको पढ़ना है, ठीक है। मैथ्स के लिए जो भी आप रेफरेंस बुक यूज करते हैं, एनसीईआरटी यूज करते हैं, ये तो पढ़ना है। इसके अलावा वर्कबुक्स होते हैं, ठीक है, आपको प्रीवियस ईयर का पेपर यूज करना है, प्रीवियस ईयर का पेपर आपको लगाना है, ठीक है। कुछ मोबाइल ऐप दी हैं, बुक ऑफ रीजनिंग है, टेस्ट पेपर है, ई क्विज है और साथ ही साथ जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं वो वेरियस मैगजीन को भी रिफर किया गया है कि आप देख सकते हैं, ठीक। सो आपको प्रिपरेशन कैसे करनी है, आप स्कूल की अपने syllabus की प्रिपरेशन तो कर ही रहे हो, उसके साथ साथ आप क्विज में एक पार्ट लीजिए, लाइक क्विज करिए, ठीक है, आप प्रीवियस ईयर का पेपर सॉल्व करिए, उससे आपको बहुत ही ज़्यादा आइडिया लगेगा कि क्वेश्चंस कैसे आते हैं, उनको कैसे हमें सॉल्व करना चाहिए। बिकॉज 1 आवर का पेपर है, क्वेश्चंस हैं आपके पास, ट्रिकी होते हैं उनमें कुछ क्वेश्चन, तो आपको 1 आवर में उस पेपर को सॉल्व करना आना चाहिए। तो ये ट्रिक आपको तब पता चलेगी जब आप प्रीवियस ईयर के पेपर को सॉल्व करेंगे, ठीक है, वो हैबिट में डालेंगे आप।
अब आते हैं बच्चों awards के बारे में। International zonal and class topper award किसको दिया जाता है? सेकेंड लेवल विनर को, और जो कि कौन होते हैं? क्लास थ्री से क्लास ट्वेल्व तक के बच्चे जिस जो बैठते हैं, ठीक है। Class one and two award will be provided to the first. तो क्लास वन एंड टू के बच्चे सेकेंड लेवल पे तो बैठते नहीं है, तो उनके लिए वही फर्स्ट लेवल ही विनर उनको दिया जाता है, जो भी उनका आया उस हिसाब से उनको मिल जाता है रैंक के अकॉर्डिंग, ठीक है। Each winner will be entitled to the one award for an exam, ठीक। अब आता है आपका two level performance and class one and two, क्योंकि क्लास वन एंड टू के बच्चे केवल एक ही लेवल देते हैं, and award for the level two performance. तो इंटरनेशनल लेवल पे फर्स्ट रैंक वाले को fifty thousand rupees, gold medal, certificate मिलता है। सेकंड वाले को पच्चीस हजार रुपए, इंटरनेशनल सिल्वर मेडल, ठीक है, and certificate of outstanding performance, ठीक है। थर्ड वाले को ten thousand rupees, international bronze medal and again certificate. तो देख रहे हैं आप, आपकी एक आइडेंटिटी इंटरनेशनल लेवल पे तो बनी, साथ ही साथ आपको scholarships भी इतनी मिलती है, ठीक है। गोल्ड मेडल मिलते हैं, silver medal based on your ranking आपको गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉन्ज मेडल मिलता है एंड सर्टिफिकेट मिलता है फॉर द आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस के लिए, ठीक है। अब आते हैं बच्चों एट द जोनल लेवल। वो इंटरनेशनल लेवल था, एट द जोनल लेवल पे क्या होता है? फर्स्ट रैंक वाले को पांच हजार रुपए, gold medal and certificate. Second rank वाले को पच्चीस सौ रुपए, silver medal and again certificate, ठीक है। ये तो रैंकिंग के बेसिस पे हो गया। Third one thousand, bronze medal and आपका जोनल सर्टिफिकेट, आपको एक्सीलेंस का सर्टिफिकेट ऑफ जोनल एक्सीलेंस मिलेगा, ठीक है। फोर्थ से लेकर टेंथ रैंक वालों को गिफ्ट्स मिलते हैं, certificate of zonal excellence. Eleventh and to twenty fifth rank वालों बच्चों को सर्टिफिकेट एंड ट्वेंटी सिक्स प्लस को मेरिट सर्टिफिकेट सबको मिलते हैं। क्लियर बच्चों? अब आता है award for level one performance at the zonal level. तो वन से ट्वेंटी फाइव तक की रैंक के बच्चों को मेडल, सर्टिफिकेट और S P R, that is a student performance report दिया जाता है, जहां पे आपको ये पता चलता है कि आप कहाँ लैक हुए, आपने कहाँ अच्छा किया, आपकी रैंक कहाँ पे लाई कर रही है, ये सारी बातें आपको एस पी आर में पता चलती है, ठीक है। 26 प्लस रैंक वालों को पार्टिसिपेशन का सर्टिफिकेट, बिकॉज आपने पार्ट लिया है तो आपको participation certificate as well as आपको S P R that is student performance report भी मिलती है। Clear student? Awards and scholarship at the school level, medals मिलते हैं, एसपीआर दिया जाता है पार्टिसिपेटिंग स्टूडेंट को, हर एक स्टूडेंट को सर्टिफिकेट मिलता है, मेरिट सर्टिफिकेट मिलता है to the second level participants को। टॉप 25 रैंक होल्डर हर एक क्लास, हर एक ओलंपियाड एग्जाम का अवार्ड किया जाता है मेडल ऑफ डिस्टिंक्शन से, ठीक है। तो आप देख रहे हो international zone and school level पे आपको क्या-क्या awards मिल रहे होते हैं, ठीक है।
नाउ अब हमने बात की थी एसपीआर की, स्टूडेंट परफॉर्मेंस रिपोर्ट की बात करी थी। क्या होता है ये हर एक पार्टिसिपेटिंग स्टूडेंट को जो दिया जाता है, जिसका ऑब्जेक्टिव होता है स्टूडेंट के आंसर को एनालाइज करना कि हमारे बच्चे किस जगह पे लैक करें, उनकी क्या रैंक है, उसको कंपेयर किया जाता है city, zone, school, international level पे। सो, इसके फाइव सेक्शंस होते हैं, जहां पे सेक्शन वन जो होता है वो प्रोवाइड करता है स्टूडेंट का मार्क्स, ठीक है, जो उसने मार्क्स और रैंक अचीव करी है स्कूल, सिटी, जोन, रीजनल और इंटरनेशनल लेवल पे, ठीक है। सेक्शन बी में प्रोवाइड किया जाता है past year wise analysis of the student, ठीक है। सेक्शन सी में provide a percentage score analysis, आपका परसेंटेज स्कोर एनालाइज होता है, ठीक है, विद अ कंपैरिजन क्लास से, सिटी से, जोन से एंड इंटरनेशनल लेवल पे। एंड बच्चों सेक्शन डी पे provide a comparison of the average marks analysis, हर चीज का एनालिसिस है, past year wise analysis, percentage score analysis, comparison of average marks analysis. आपकी रैंक, आपका मार्क्स, आपके स्कोर, आपके एवरेज मार्क्स, सब चीजों का एनालिसिस होता है, ठीक है। Section A provide a topic wise performance. अब आप सोच रहे हो टॉपिक वाइज भी आपका परफॉर्मेंस एनालाइज हो रहा है। क्लियर स्टूडेंट? सो पेपर को जरूर दीजिए, जो कि भले ही आप उस पेपर को निकाल पा रहे हो, नहीं निकाल पा रहे हो, अगर नहीं निकाल पा रहे हो तो आपको नेक्स्ट चांस भी मिलेगा, ऑब्वियसली मिलेगा, ठीक है। एंड अगर निकाल लेते हो तो आपकी आइडेंटिटी आप देख ही रहे हो कि स्कॉलरशिप, awards और आपको जो कैश प्राइजेस मिलते हैं वो बहुत अच्छे हैं, ठीक है। नाउ कुछ क्वेरीज होता है कि इंटरेस्टेड ओलंपियाड में टेक पार्ट करते हैं, लेना चाहते हैं, but school not received any information. तो ऐसे केस में स्टूडेंट आप नेम, ईमेल आईडी, अपने स्कूल का कंप्लीट एड्रेस, नाम और contact detail of the principal का आप सेंड कर सकते हैं, जहां से SOF आपके स्कूल को रजिस्ट्रेशन फॉर्म देगा और उसे रजिस्टर्ड करेगा, ठीक है, उसकी एक एप्लीकेशन फॉर्म देना स्टार्ट करेगा। क्लियर बच्चों? Who all are eligible to sit for the Olympiad बताया है पीछे भी हमने। स्टूडेंट ऑफ क्लास फर्स्ट से ट्वेल्थ तक का बच्चा एलिजिबल है फर्स्ट लेवल ओलंपियाड के लिए। सेकेंड लेवल के लिए आपको फर्स्ट लेवल को क्लियर करना पड़ेगा। And there is a no other eligibility criteria like a minimum marks नहीं होता फर्स्ट लेवल के लिए, ठीक है। Student benefit by taking olympiad paper, आपको बेनिफिट क्या है? आपको रैंकिंग पता चलती है, आपके मार्क्स के बेसिस पे आपको अपनी रैंकिंग पता चलती है, आपको एसपीआर, आपको अपनी रिपोर्ट पता चलती है, आपको परफॉर्मेंस रिपोर्ट पता चलती है कि आपका रैंक कितना आया, ठीक है, आपके मार्क्स कितने आए, आपके एवरेज मार्क्स कितने आए, आपने कहाँ पे जो टॉपिक वाइज आपका एनालिसिस हुआ, ठीक है, वो सारी चीजें पता चलती हैं।
स्टूडेंट को अवार्ड किया जाता है international zonal and school ranking पे, ठीक है। प्राइजेस आपके एनुअली अनाउंस्ड होते हैं। And the very important thing कि जो इंटरनेशनल टॉपर्स हमारे बच्चे होते हैं उनको उनको अवार्ड किया जाता है at the grand prize distribution ceremony जो कि दिल्ली में होता है। एंड द प्राइजेस जो जोनल विनर्स, स्कूल विनर्स होते हैं उनको उनके स्कूल्स के जरिए प्रोवाइड होता है, ठीक है। एग्जाम की सारी डिटेल, जब आपका स्कूल रजिस्टर्ड होता है तो all the relevant information is sent to the school registered with the SOF across the country, जहाँ पे प्रॉस्पेक्टर, रजिस्ट्रेशन फॉर्म, पोस्टर्स, सारी डिटेल एग्जाम के पहले सेंड की जाती है। बाकी यहाँ पे उसका वेबसाइट भी दिया हुआ है जिसको आप देख सकते हो कुछ भी डिटेल देखने के लिए, ठीक है student. So lastly thank you so much. Channel को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट करना ना भूलें। और फिर से हम आपको एक बार फिर बताना चाहेंगे कि बच्चों आप अपने स्कूल के एग्जाम्स देते हैं, जरूर दीजिए, आपके क्लास का प्रमोशन होता है, आपका प्रमोशन होता है। इस एग्जाम के जरिए इसमें कोई देने में नुकसान नहीं है, आप अपने स्कूल एग्जाम के साथ इस एग्जाम को दे सकते हैं। पढ़ना वही है, बस यहाँ पे थोड़ी सी और पढ़ाई आपको करनी है, ठीक है। जहाँ पे हमारे आनंद मनी अनअकैडमी की टीम आपकी पूरी हेल्प करेगी कि आपको किस तरीके से olympiad हम क्रैक करवा सकते हैं, ठीक है। So lastly thank you, thank you so much.